नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel kalamstudy में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे सभी राज्यों के मुख्यमंत्री कौन हैं, राज्यों के राज्यपाल कौन हैं, राज्यों की राजधानी कहाँ है, सभी राज्यों का जो गठन है उस राज्य का गठन कब हुआ, वो संपूर्ण जानकारी हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें, तो नीचे कमेंट करके हमें बताएं कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। दोस्तों ये वीडियो हम आज बना रहे हैं, यानी 8 जून को बना रहे हैं। तो 8 जून तक जितने भी राज्यों के मुख्यमंत्री एवं राज्यपाल हैं वो सभी हमने इस वीडियो में इंक्लूड कर दिए हैं, तो सभी के बारे में हम पढ़ेंगे। इसके बाद में यदि कोई मुख्यमंत्री राज्यपाल चेंज होता है तो उसकी जानकारी दोस्तों हम आपको नीचे लिंक में दे देंगे या फिर दूसरा वीडियो बनाकर हम आपको अपलोड करवा कर जानकारी उपलब्ध करवा देंगे। तो वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों। तो पहला जो है वह है आसाम राज्य के बारे में। तो आसाम का जो गठन कब हुआ, तो आसाम का गठन दोस्तों 26 जनवरी 1950 को हुआ। आसाम की राजधानी कहाँ है, तो आसाम की राजधानी है दिसपुर। ये दिसपुर आसाम राज्य की राजधानी है। तो दोस्तों आपको हर राज्य का गठन, राजधानी, मुख्यमंत्री, राज्यपाल इतनी जानकारी जरूर पता होनी चाहिए, तो देखते रहिए। तो गठन 26 जनवरी 1950, आसाम की राजधानी दिसपुर। तो आसाम के मुख्यमंत्री कौन है, तो आसाम के मुख्यमंत्री हैं सर्बानंद सोनोवाल। ये बीजेपी से हैं, ये फोटो में आपको दिखाई दे रहे हैं सर्बानंद सोनोवाल। राज्यपाल कौन है, तो आसाम के राज्यपाल हैं दोस्तों जगदीश मुखी। ये फोटो में आपको जगदीश मुखी आसाम के राज्यपाल दिखाई दे रहा है। इसी प्रकार दोस्तों मैं हर राज्य का राज्यपाल और मुख्यमंत्री की फोटो दिखाकर आपको पूरी वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो हमारी वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें, जिससे हमारा मोटिवेशन बढ़ता है, तो हम और अच्छे वीडियो आपके लिए बनाकर लेकर आते हैं। दोस्तों यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकॉन घंटे का निशान है उस घंटे के निशान को जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो की सूचनाएं तुरंत वीडियो डालते ही आप तक पहुँच सके। सेकेंड जो राज्य है वह है अरुणाचल प्रदेश। तो आसाम के बारे में हमने चर्चा की, अब आ गया अरुणाचल प्रदेश। तो अरुणाचल प्रदेश का गठन कब हुआ दोस्तों, तो इसका गठन 20 फरवरी 1987 को अरुणाचल प्रदेश का गठन हुआ। अरुणाचल प्रदेश की राजधानी कहाँ है, ईटानगर अरुणाचल प्रदेश की वर्तमान राजधानी है। वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है, तो मुख्यमंत्री है दोस्तों पेमा खांडू। हाल ही में चुनाव हुए थे, उनमें पेमा खांडू दोबारा जीतकर मुख्यमंत्री बन गए हैं। तो पेमा खांडू अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री हो गए। तो मुख्यमंत्री पेमा खांडू हैं। तो दोस्तों राज्यपाल कौन है, तो बी डी मिश्रा हैं, ये अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल हैं। अगला देखते हैं आंध्र प्रदेश। तो आंध्र प्रदेश का गठन कब हुआ दोस्तों, तो आंध्र प्रदेश राज्य का गठन हुआ 1 नवंबर 1956 को आंध्र प्रदेश का गठन हुआ। आंध्र प्रदेश की राजधानी कहाँ है, तो अमरावती है आंध्र प्रदेश की राजधानी। पहले हैदराबाद थी, फिर तेलंगाना स्टेट अलग हो गया तो तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद रह गई और आंध्र प्रदेश की राजधानी कौन सी होगी, अमरावती होगी। हाल ही में दोस्तों चुनाव हुए थे इस राज्य में और चुनाव के बाद में वाईएसआर कांग्रेस के जो हेड हैं जगन मोहन रेड्डी, वह मुख्यमंत्री बन गए हैं। इससे पहले कौन थे, चंद्रबाबू नायडू थे, जो भी हट गए हैं। तो जगन मोहन रेड्डी आंध्र प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री बन गए हैं। तो ये फोटो में आपको जगनमोहन रेड्डी दिखाई दे रहे हैं। राज्यपाल कौन है? तो राज्यपाल है दोस्तों ई एस एल नरसिम्हन। नरसिम्हन कौन है? ये फोटो में आपको ई एस एल नरसिम्हन जो राज्यपाल हैं कहाँ के? आंध्र प्रदेश के। नेक्स्ट स्टेट है उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश का गठन कब हुआ? तो उत्तर प्रदेश का गठन दोस्तों 24 जनवरी 1950 को उत्तर प्रदेश राज्य का गठन हुआ। तो यूपी की राजधानी लखनऊ है। मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, जिन्हें तो आप जानते ही होंगे। योगी आदित्यनाथ ये फोटो में आपको दिखाई दे रहे हैं। राज्यपाल कौन है? यूपी के राज्यपाल है राम नाईक। ये राम नाईक है, ये यूपी के वर्तमान राज्यपाल हैं। नेक्स्ट देखते हैं उत्तराखंड। उत्तराखंड का गठन कब हुआ दोस्तों? तो उत्तराखंड का गठन हुआ है 9 नवंबर 2000 को उत्तर प्रदेश से अलग होकर उत्तराखंड स्टेट बना है। तो उत्तराखंड का गठन 9 नवंबर 2000 को हुआ है। उत्तराखंड की राजधानी कहाँ होगी? देहरादून होगी उत्तराखंड की वर्तमान राजधानी। मुख्यमंत्री कौन है? त्रिवेंद्र सिंह रावत हैं। ये फोटो में आपको त्रिवेंद्र सिंह रावत दिखाई दे रहे हैं। ये हैं उत्तराखंड के सीएम या मुख्यमंत्री। राज्यपाल हैं बेबी रानी मौर्य। ये बेबी रानी मौर्य उत्तराखंड की वर्तमान राज्यपाल हैं। अगला देखते हैं दोस्तों उड़ीसा में। तो उड़ीसा में भी हाल ही में चुनाव हुए थे, उसके बारे में जानते हैं। तो उड़ीसा का गठन कब हुआ? 1 अप्रैल 1936 को उड़ीसा राज्य का गठन हुआ है। राजधानी कहाँ है? भुवनेश्वर उड़ीसा की वर्तमान राजधानी है। मुख्यमंत्री कौन है दोस्तों? तो नवीन पटनायक हैं उड़ीसा के वर्तमान मुख्यमंत्री। ये फोटो में आपको बीजद पार्टी के हेड एवं नवीन पटनायक दिखाई दे रहे हैं, जो उड़ीसा के वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं। राज्यपाल कौन है? गणेशी लाल है उत्तर प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल। ये फोटो में आपको गणेशी लाल दिखाई दे रहे हैं। अगला जो स्टेट है वह है कर्नाटका। कर्नाटक का गठन कब हुआ दोस्तों? तो कर्नाटक का गठन 1 नवंबर 1956 को कर्नाटक राज्य का गठन हुआ। राजधानी कहाँ है? तो बेंगलुरु है कर्नाटक राज्य की वर्तमान राजधानी है। मुख्यमंत्री कौन है? एच डी कुमारस्वामी कर्नाटका के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं। तो ये फोटो में दोस्तों आपको एच डी कुमारस्वामी दिखाई दे रहे हैं, जो कर्नाटका स्टेट के मुख्यमंत्री हैं। तो राज्यपाल का उन्होंने राज्यपाल है दोस्तों वजुभाई वाला। तो ये वजुभाई वाला कर्नाटका के वर्तमान राज्यपाल हैं। फोटो देखकर दोस्तों याद करने का एक प्लस पॉइंट यह होता है कि आपको जल्दी से आप उसे भूलते नहीं हैं। नेक्स्ट है दोस्तों केरल राज्य के बारे में। तो केरला, केरला का गठन कब हुआ? केरल का गठन दोस्तों 1 नवंबर 1956 को हुआ। राजधानी कहाँ है? तिरुवनंतपुरम केरल की वर्तमान राजधानी है। मुख्यमंत्री कौन है? पिनाराई विजयन है, जो केरला के वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं। ये CPIM communist party of India मार्क्सवादी से बिलोंग करते हैं। तो ये फोटो में आपको पिनाराई विजयन दिखाई दे रहे हैं। केरला के राज्यपाल कौन है? श्री पलानीसामी सतशिवम है केरला के वर्तमान राज्यपाल हैं। दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा आप हमें नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। यदि कोई कमी रह गई है, इनमें कुछ और ऐड करना है, वो भी आप अपनी राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें।
गुजरात के बारे में। गुजरात का गठन कब हुआ? गुजरात का गठन दोस्तों एक मई 1960 को गुजरात राज्य का गठन हुआ। गुजरात की राजधानी कहाँ है? गांधीनगर है। मुख्यमंत्री कौन है? विजय रूपाणी है गुजरात के वर्तमान मुख्यमंत्री, भारतीय जनता पार्टी से। ये फोटो में आपको विजय रूपाणी दिखाई दे रहे हैं। नीचे हैं दोस्तों राज्यपाल ओम प्रकाश कोहली, जो कहाँ के राज्यपाल हैं? ये गुजरात के राज्यपाल हैं ओम प्रकाश कोहली। नेक्स्ट स्टेट है गोवा। तो गोवा के बारे में जानते हैं दोस्तों, गोवा में भी में भी मुख्यमंत्री चेंज हुआ है हाल ही में, क्योंकि गोवा के जो पूर्व मुख्यमंत्री थे मनोहर पारिकर, जिनका निधन हो गया है, जिनके बाद में गोवा में नया मुख्यमंत्री बना है, तो उसके बारे में जानते हैं। तो गोवा का गठन दोस्तों कब हुआ? 30 मई उन्नीस सौ सत्तासी को गोवा राज्य का गठन हुआ। राजधानी कहाँ है? पणजी है गोवा की वर्तमान राजधानी। था गोवा के मुख्यमंत्री कौन है? अभी गोवा के जो मुख्यमंत्री बने हैं वह बने हैं प्रमोद सावंत। तो ये फोटो में आपको प्रमोद सावंत दिखाई दे रहे हैं, जो गोवा के वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं। इससे पहले कौन थे? इससे पहले मनोहर पारिकर थे, जिनका देहांत होने के बाद में प्रमोद सावंत को मुख्यमंत्री बनाया गया है। नेक्स्ट है राज्यपाल। तो गोवा के राज्यपाल है मृदुला सिन्हा। ये फोटो में आपको मृदुला सिन्हा दिखाई दे रहे हैं। नेक्स्ट है दोस्तों छत्तीसगढ़ स्टेट के बारे में। छत्तीसगढ़ राज्य का गठन कब हुआ? छत्तीसगढ़ का गठन दोस्तों एक नवंबर 2000 को छत्तीसगढ़ का गठन हुआ है। छत्तीसगढ़ की राजधानी कहाँ है? छत्तीसगढ़ की राजधानी दोस्तों रायपुर है। छत्तीसगढ़ की राजधानी कहाँ है? रायपुर है, जिसका अटल नगर नाम प्रस्तावित है, लेकिन अभी रायपुर ही है। मुख्यमंत्री कौन है? वहाँ के मुख्यमंत्री हैं भूपेश बघेल। ये छत्तीसगढ़ के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं भूपेश बघेल। राज्यपाल कौन है? आनंदीबेन पटेल है छत्तीसगढ़ की वर्तमान राज्यपाल। ये फोटो में आपको आनंदीबेन पटेल दिखाई दे रही हैं। नेक्स्ट देखते हैं जम्मू कश्मीर के बारे में। तो जम्मू कश्मीर भी भारत का एक अभिन्न हिस्सा है। तो जम्मू कश्मीर स्टेट का दोस्तों गठन कब हुआ? इसका गठन दोस्तों 26 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को जम्मू कश्मीर का गठन हुआ है। तो जम्मू कश्मीर में दोस्तों राजधानी कहाँ है? जम्मू कश्मीर की राजधानी जम्मू रहती है, शीतकालीन राजधानी तो श्रीनगर रहती है ग्रीष्मकालीन राजधानी। ये दो राजधानी वाला एकमात्र स्टेट है जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर में दोस्तों फिलहाल राज्यपाल शासन है और वहाँ के राज्यपाल हैं सत्यपाल मलिक। इससे पहले महबूबा मुफ्ती थी, जिनसे बीजेपी ने समर्थन वापस लेने के बाद में वह हट गई, तो वर्तमान में राज्यपाल शासन लगा हुआ है। तो सत्यपाल मलिक है जम्मू कश्मीर के वर्तमान राज्यपाल। अगला देखते हैं, अगला है दोस्तों झारखंड। तो झारखंड के बारे में जानते हैं। झारखंड राज्य है, झारखंड राज्य का गठन कब हुआ? झारखंड का गठन 15 नवंबर 2000 को झारखंड राज्य का गठन हुआ। राजधानी कहाँ है? तो रांची है झारखंड की वर्तमान राजधानी। मुख्यमंत्री कौन है? तो झारखंड के मुख्यमंत्री हैं दोस्तों रघुवर दास है झारखंड के वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं। फोटो में आपको रघुवर दास दिखाई दे रहे हैं जो झारखंड के सीएम हैं। राज्यपाल कौन है? तो द्रौपदी मुर्मू ये फोटो में दिखाई दे रही हैं आपको, ये झारखंड की वर्तमान राज्यपाल हैं। नेक्स्ट देखते हैं नेक्स्ट स्टेट है तमिलनाडु। तमिलनाडु के बारे में जानते हैं दोस्तों। तो तमिलनाडु का गठन कब हुआ? 26 जनवरी 1950 को तमिलनाडु राज्य का गठन हुआ। राजधानी कहाँ है? चेन्नई है तमिलनाडु की वर्तमान राजधानी। तो मुख्यमंत्री कौन है? के पलानीस्वामी तमिलनाडु के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं। तो के पलानीस्वामी कौन है? तो ये फोटो में आपको के पलानीस्वामी दिखाई दे रहे हैं, जो तमिलनाडु के वर्तमान में सीएम हैं। तो राज्यपाल कौन है तमिलनाडु के? बनवारी लाल पुरोहित। ये फोटो में देखिए बनवारी लाल पुरोहित हैं, ये तमिलनाडु के वर्तमान में राज्यपाल हैं। अगला स्टेट देखते हैं तेलंगाना, जो आंध्र प्रदेश से अलग होकर हाल ही में बना है, जिसका गठन दोस्तों कब हुआ? 2 जून 2014 को तेलंगाना राज्य का गठन हुआ, जिसकी राजधानी कहाँ है? राजधानी है हैदराबाद। मुख्यमंत्री कौन है? के चंद्रशेखर राव हैं तेलंगाना के वर्तमान मुख्यमंत्री। तो ये फोटो में आपको के चंद्रशेखर राव दिखाई दे रहे हैं। राज्यपाल कौन है दोस्तों? तो ई एस एल नरसिम्हन है, ये तेलंगाना के वर्तमान राज्यपाल हैं। ये एक स्टेट के राज्यपाल और हैं, कहाँ के हैं? आप हमें नीचे कमेंट करके बताइए जल्दी से कि तेलंगाना के अलावा ई एस एल नरसिम्हन किस स्टेट के राज्यपाल हैं। मैंने आपको ऊपर बता दिया है वैसे। नेक्स्ट है त्रिपुरा। तो त्रिपुरा स्टेट का गठन कब हुआ? त्रिपुरा का गठन दोस्तों 21 जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर को भारत के त्रिपुरा राज्य का गठन हुआ। उसकी राजधानी कौन सी है? अगरतला है त्रिपुरा की वर्तमान राजधानी। मुख्यमंत्री है विप्लव कुमार देव, तेलंगाना जो सॉरी त्रिपुरा के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं। तो विप्लव कुमार देव ये फोटो में आपको दिखाई दे रहे हैं। राज्यपाल कौन है त्रिपुरा के? कप्तान सिंह सोलंकी त्रिपुरा के वर्तमान में राज्यपाल हैं। अगला देखते हैं स्टेट, अगला स्टेट है नागालैंड। तो नागालैंड के बारे में जानते हैं। नागालैंड का गठन दोस्तों कब हुआ? 1 दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ को नागालैंड राज्य का गठन हुआ। राजधानी कहाँ है? कोहिमा है नागालैंड की वर्तमान राजधानी। कोहिमा के अलावा दोस्तों मुख्यमंत्री कौन है नागालैंड के वर्तमान में? तो नेफ्यू रियो है नागालैंड के वर्तमान में मुख्यमंत्री है नेफ्यू रियो। राज्यपाल कौन है? तो पद्मनाभ बालकृष्ण आचार्य, ये नागालैंड के वर्तमान में राज्यपाल हैं। तो इतनी जानकारी दोस्तों आपको नागालैंड के बारे में, हर स्टेट के बारे में इतनी जानकारी तो आपको जरूर पता होनी चाहिए। अब जानते हैं पंजाब के बारे में। तो पंजाब का दोस्तों गठन 1 नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को पंजाब राज्य का गठन हुआ। तो उन्नीस सौ छप्पन को गठन होने के बाद में पंजाब की राजधानी बनी चंडीगढ़। तो वर्तमान में राजधानी कहाँ है? चंडीगढ़ है। मुख्यमंत्री कौन है दोस्तों? तो कैप्टन अमरिंदर सिंह कांग्रेस पार्टी से हैं। ये फोटो में दिखाई दे रहे हैं, ये हैं पंजाब के वर्तमान में मुख्यमंत्री। तो राज्यपाल कौन है दोस्तों? तो राज्यपाल विजेंद्र पाल सिंह बदनौर हैं पंजाब के वर्तमान राज्यपाल है। तो इतनी जानकारी पंजाब के बारे में। दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा आप नीचे कमेंट करके बताइए। तो सभी दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। पश्चिम बंगाल के बारे में जानते हैं। तो उन्नीसवां स्टेट है पश्चिम बंगाल, उसका गठन कब हुआ? तो पश्चिम बंगाल का गठन दोस्तों 26 जनवरी 1950 को हुआ। राजधानी कहाँ है? कोलकाता है वर्तमान राजधानी। मुख्यमंत्री कौन है? ममता बनर्जी हैं वर्तमान मुख्यमंत्री हैं कहाँ की? पश्चिम बंगाल की। ये फोटो में आपको ममता बनर्जी दिखाई दे रही हैं जो पश्चिम बंगाल के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं। तो केसरी नाथ त्रिपाठी ये कहाँ के राज्यपाल हैं? ये पश्चिम बंगाल के राज्यपाल हैं केसरी नाथ त्रिपाठी। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट जो बीसवां स्टेट है वह है बिहार। तो बिहार का दोस्तों गठन कब हुआ? बिहार का गठन दोस्तों वैसे तो 22 मार्च 1912 को हुआ, लेकिन आज़ादी के बाद में इसका जो हुआ था वो है 26 जनवरी 1950 को। बिहार दिवस 22 मार्च को ही मनाया जाता है, लेकिन 26 जनवरी 1950 को देश आज़ाद होने के बाद में जब राज्यों का पुनर्गठन किया गया तो वह 26 जनवरी 1950 को हुआ था। वैसे बिहार स्थापना दिवस 22 मार्च 1912 को ही मनाया जाता है। बिहार की राजधानी कहाँ है? पटना है बिहार की वर्तमान राजधानी। मुख्यमंत्री कौन है दोस्तों? तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हैं वर्तमान मुख्यमंत्री। राज्यपाल कौन है बिहार के? तो लालजी टंडन है बिहार के वर्तमान राज्यपाल। अब देखते हैं अगले स्टेट के बारे में। अगला स्टेट है मणिपुर। तो मणिपुर के बारे में जानते हैं। तो मणिपुर का गठन दोस्तों कब हुआ? तो मणिपुर का गठन 21 जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर को मणिपुर राज्य का गठन हुआ। मणिपुर की राजधानी कहाँ है? इम्फाल। इम्फाल मणिपुर की वर्तमान राजधानी है। तब मुख्यमंत्री कौन है? एन बीरेन सिंह है मणिपुर के वर्तमान मुख्यमंत्री। ये फोटो में आपको एन बीरेन सिंह दिखाई दे रहे हैं। अब जानते हैं मणिपुर के राज्यपाल कौन है? तो मणिपुर के राज्यपाल हैं नजमा हेपतुल्ला। ये मणिपुर के वर्तमान में राज्यपाल हैं। अगला देखते हैं तो 22 नंबर का जो स्टेट है वह है मध्य प्रदेश। तो मध्य प्रदेश के बारे में जानते हैं। मध्य प्रदेश का गठन कब हुआ? 1 नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को मध्य प्रदेश राज्य का गठन हुआ। राजधानी कहाँ है? भोपाल है वर्तमान राजधानी। मुख्यमंत्री कौन है दोस्तों? तो कमलनाथ है मध्य प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री, कांग्रेस पार्टी से हैं। ये फोटो में आपको कमलनाथ दिखाई दे रही हैं। राज्यपाल कौन दोस्तों? आनंदीबेन पटेल हैं वर्तमान राज्यपाल हैं ये कहाँ की? मध्य प्रदेश की। इससे पहले दोस्तों ये गुजरात की मुख्यमंत्री भी रह चुकी हैं, पूर्व मुख्यमंत्री भी रह चुकी हैं। नेक्स्ट है महाराष्ट्र के बारे में। तो महाराष्ट्र स्टेट का गठन कब हुआ दोस्तों? तो महाराष्ट्र राज्य का गठन 1 मई 1960 को महाराष्ट्र का गठन हुआ। महाराष्ट्र की राजधानी कहाँ है? मुंबई है महाराष्ट्र की वर्तमान राजधानी। मुख्यमंत्री कौन है दोस्तों? तो देवेंद्र फडणवीस भारतीय जनता पार्टी से हैं, ये मुख्यमंत्री हैं महाराष्ट्र के वर्तमान में। वर्तमान मुख्यमंत्री कौन हो गए? देवेंद्र फडणवीस हो गए। राज्यपाल कौन है? तो राज्यपाल दोस्तों चेन्नामनेनी विद्यासागर राव, ये वर्तमान में राज्यपाल हैं कहाँ के? महाराष्ट्र के राज्यपाल हैं। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है मिजोरम। तो मिजोरम के बारे में जानते हैं। तो मिजोरम का गठन दोस्तों कब हुआ? 20 फरवरी उन्नीस सौ सत्तासी को मिजोरम स्टेट राज्य का गठन हुआ। राज, राजधानी कहाँ है? तो आइजोल है मिजोरम की वर्तमान राजधानी। मुख्यमंत्री कौन दोस्तों? जोरमथंगा है मिजोरम के वर्तमान में मुख्यमंत्री। ये फोटो में आपको जोरमथंगा दिखाई दे रहे हैं। राज्यपाल कौन है दोस्तों? तो मिजोरम के राज्यपाल हैं जगदीश मुखी। ये हाल ही में नियुक्त किए गए हैं। तो ये फोटो में आपको जगदीश मुखी दिखाई दे रहे हैं, ये मिजोरम के वर्तमान में राज्यपाल हैं। नेक्स्ट है मेघालय के बारे में। तो मेघालय जो भारत का स्टेट है दोस्तों, उसका गठन कब हुआ? तो मेघालय का गठन 21 जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर को हुआ। राजधानी कहाँ है? शिलोंग है मेघालय की वर्तमान राजधानी। मुख्यमंत्री कौन है दोस्तों? तो कॉनरेड संगमा है मेघालय के वर्तमान में मुख्यमंत्री कॉनरेड संगमा। तो ये फोटो में आपको कॉनरेड संगमा दिखाई दे रहे हैं। राज्यपाल कौन है दोस्तों? तो राज्यपाल हैं तथागत रॉय। तो वर्तमान में राज्यपाल कौन हो गए? तथागत रॉय। अगला स्टेट देखते हैं। अगला स्टेट है राजस्थान। तो राजस्थान के बारे में जानते हैं दोस्तों। तो राजस्थान का गठन कब हुआ? 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को राजस्थान का गठन हुआ। तो हर वर्ष 30 मार्च को राजस्थान दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो राजस्थान की राजधानी कहाँ दोस्तों? तो जयपुर है राजस्थान की वर्तमान राजधानी। मुख्यमंत्री कौन है? तो श्रीमान अशोक गहलोत हैं राजस्थान के वर्तमान में मुख्यमंत्री। ये फोटो में आपको अशोक गहलोत दिखाई दे रहे हैं जो वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं। राज्यपाल कौन है? तो कल्याण सिंह है वर्तमान में राज्यपाल। ये फोटो में आपको कल्याण सिंह दिखाई दे रहे हैं जो पूर्व उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं, तो वर्तमान में राजस्थान के राज्यपाल हैं। अगला स्टेट है सिक्किम। तो सिक्किम के बारे में जानते हैं दोस्तों। तो सिक्किम का गठन कब हुआ? सिक्किम का गठन 16 मई उन्नीस सौ पिचहत्तर को हुआ। राजधानी कहाँ है? गंगटोक है वर्तमान में राजधानी सिक्किम की। मुख्यमंत्री कौन है? तो प्रेम सिंह तमांग है वर्तमान में मुख्यमंत्री कहाँ के? सिक्किम के। सिक्किम में दोस्तों हाल ही में चुनाव हुए थे। तो प्रेम कुमार चामलिंग, प्रेम कुमार तमंग ये है फोटो में दिखाई दे रही हैं। इससे पहले चामलिंग थे, अभी प्रेम सिंह तमांग है, ये वर्तमान में वहाँ के सीएम बने हैं प्रेम सिंह तमंग, जिन्होंने 28 मई को शपथ ली थी। राज्यपाल कौन है दोस्तों? तो सिक्किम के राज्यपाल हैं गंगा प्रसाद। अगला स्टेट देखते हैं। अगला स्टेट है हरियाणा। तो हरियाणा का गठन कब हुआ दोस्तों? तो हरियाणा का गठन 1 नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को हरियाणा राज्य का गठन हुआ। राजधानी कहाँ है? चंडीगढ़ है हरियाणा की वर्तमान में राजधानी। तो मुख्यमंत्री है मनोहर लाल खट्टर, वर्तमान में हरियाणा के मुख्यमंत्री हैं। ये फोटो में आपको मनोहर लाल खट्टर दिखाई दे रहे हैं। तो हरियाणा के राज्यपाल हैं सत्यदेव नारायण आर्य हैं वर्तमान में हरियाणा के राज्यपाल। अब है उनतीसवां स्टेट। तो लास्ट स्टेट है दोस्तों हिमाचल प्रदेश। तो हिमाचल प्रदेश के बारे में जानते हैं। हिमाचल प्रदेश का गठन कब हुआ? 25 जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को हिमाचल प्रदेश राज्य का गठन हुआ। राजधानी कहाँ है? शिमला है हिमाचल प्रदेश की वर्तमान में राजधानी। मुख्यमंत्री कौन है? जयराम ठाकुर दोस्तों हिमाचल प्रदेश के वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं। तो ये फोटो में आपको जयराम ठाकुर दिखाई दे रहे हैं। नेक्स्ट है आचार्य देवव्रत, जो है हिमाचल प्रदेश के वर्तमान में राज्यपाल कौन है? आचार्य देवव्रत हैं। दोस्तों ये थे सभी जितने भी हमारे राज्य थे, सभी राज्यों के बारे में, पूर्ण राज्यों के बारे में गठन, राजधानी, राज्यपाल और मुख्यमंत्री। अब देखते हैं दोस्तों केंद्र शासित प्रदेश। तो सात केंद्र शासित प्रदेश हैं, उन सभी केंद्र शासित प्रदेशों में किन किन स्टेटों में जो चुनाव होते हैं उनके मुख्यमंत्री और राज्यपाल, और जिनमें चुनाव नहीं होते हैं, क्या सीधा केंद्र शासित प्रदेश है तो वहां पर दोस्तों उपराज्यपाल वहां का कौन है वो देखते हैं। तो पुडुचेरी, तो पुडुचेरी का गठन कब हुआ? तो पुडुचेरी का गठन दोस्तों 16 अगस्त उन्नीस सौ बासठ को पुडुचेरी केंद्र शासित प्रदेश का गठन हुआ। तो पुडुचेरी की जो राजधानी है वह कहाँ है? वह भी पुडुचेरी है। मुख्यमंत्री कौन है? वी नारायण स्वामी पुडुचेरी के वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं। वहाँ के दोस्तों उपराज्यपाल कौन है? तो केंद्र शासित प्रदेश में राज्यपाल ना होकर उपराज्यपाल होता है, तो उपराज्यपाल है किरण बेदी, ये पुडुचेरी की उपराज्यपाल हैं। नेक्स्ट देखते हैं दिल्ली। दिल्ली दोस्तों स्टेट है जिसका गठन भी एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को हुआ था। उसके मुख्यमंत्री श्रीमान अरविंद केजरीवाल हैं। ये फोटो में आपको अरविंद केजरीवाल आम आदमी पार्टी से हैं, ये दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं। तो उपराज्यपाल कौन है? तो ये अनिल बैजल हैं, दिल्ली के वर्तमान में उपराज्यपाल हैं। अगला जो स्टेट देखते हैं वह है दोस्तों अंडमान और निकोबार द्वीप समूह है। तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह का गठन कब हुआ? इसका गठन दोस्तों एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को हुआ। राजधानी कहाँ है? तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह की राजधानी पोर्ट ब्लेयर वर्तमान में राजधानी है। तो उपराज्यपाल कौन है दोस्तों? तो ये हाल ही में नियुक्त किए गए हैं एडमिरल देवेंद्र कुमार जोशी हैं। ये वर्तमान में उपराज्यपाल हैं कहाँ के? अंडमान निकोबार द्वीप समूह के। ये है एडमिरल जोशी। नेक्स्ट है दादर और नागर हवेली। तो दादर नागर हवेली का गठन कब हुआ? दादर नागर हवेली का गठन 11 अगस्त उन्नीस सौ इकसठ को हुआ था। राजधानी कहाँ है? तो राजधानी दोस्तों सिलवास है वर्तमान में दादर नागर हवेली की राजधानी। तो वर्तमान में वहाँ के जो प्रशासक हैं वह कौन है? तो प्रफुल्ल खोदा पटेल है, दादर नागर हवेली के प्रशासक हैं। ये फोटो में आपको प्रफुल्ल खोदा पटेल दिखाई दे रहे हैं। तो ये दोस्तों दमन और दीव के हैं। तो दमन और दीव जो केंद्र शासित प्रदेश है उसका गठन कब हुआ? तो उसका गठन 30 मई उन्नीस सौ सत्तासी को हुआ। राजधानी दमन है। तब प्रशासक है दोस्तों प्रफुल्ल खोदा पटेल, ये दमन और दीव के वर्तमान में प्रशासक हैं। अब देखते हैं लक्षद्वीप के बारे में। तो लक्षद्वीप जो केंद्र शासित प्रदेश है उसका गठन भी दोस्तों एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को हुआ था। राजधानी कवरत्ती है लक्षद्वीप की वर्तमान में राजधानी। तो वहाँ के प्रशासक हैं फारूक खान आईपीएस हैं। ये फारूक खान वहाँ के लक्षद्वीप के वर्तमान में प्रशासक हैं। तो ये फोटो में आपको फारूक खान दिखाई दे रहे हैं। अगला जो स्टेट है वह दोस्तों चंडीगढ़। तो चंडीगढ़ शहर है, ये केंद्र शासित प्रदेश भी है, इसी के साथ तब पंजाब और हरियाणा की राजधानी भी है। तो चंडीगढ़ का दोस्तों गठन कब हुआ? चंडीगढ़ का गठन हुआ एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को चंडीगढ़ का गठन हुआ। वहाँ के प्रशासक कौन है? तो विजेंद्र पाल सिंह बदनौर यानी वीपी सिंह बदनौर, जो पंजाब के राज्यपाल हैं वही चंडीगढ़ के प्रशासक भी है। तो ये फोटो में आपको वीपी सिंह बदनौर दिखाई दे रहे हैं। इसी के साथ दोस्तों जो हरियाणा और पंजाब की राजधानी है वह भी चंडीगढ़ है। तो ये दोस्तों हमारा वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकॉन घंटे का निशान है उस घंटे के निशान को जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो की सूचनाएं तुरंत वीडियो डालते ही आप तक पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।